नमस्कार, न्यूज स्पेशल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ ऐश्वर्या दुबे। देश के स्वतंत्रता संग्राम की जब भी बात होती है तो champaran satyagraha को भी जरूर याद किया जाता है। चंपारण से ही mahatma gandhi ने पहले satyagraha आंदोलन किया था, जिसने गुलामी की जंजीरों से जकड़े देशवासियों को जगा दिया। बापू ने चंपारण को अपनी कर्मभूमि भी बनाया और अहिंसा का अपना प्रयोग भी यहां पर आजमाया। इसी आंदोलन के बाद उन्हें mahatma gandhi कहा जाने लगा। चंपारण के जर्रे जर्रे में आज भी गांधी की यादें हैं।
आज़ादी की बात हो और चंपारण का जिक्र न हो, ऐसा हो नहीं सकता। देश आज स्वतंत्रता दिवस का 78वीं वर्षगांठ मना रहा है और इस समय हम भितिहरवा आश्रम में मौजूद हैं। चंपारण का यह वही भितिहरवा आश्रम है जहां पर 1917 में राष्ट्रपिता mahatma gandhi आए थे और यहीं से देश की आज़ादी के लिए satyagraha आंदोलन की शुरुआत की गई थी और यहीं से वह आंदोलन ने रफ्तार पकड़ी और देश को आज़ादी मिली थी।
ये दास्तान उस चंपारण की है जो बापू की कर्मस्थली बनी। mahatma gandhi ने इसी धरती से satyagraha की शुरुआत की थी। ये पहला satyagraha आंदोलन था जिसने अंग्रेजी हुकूमत की नींव हिला दी। उन दिनों भितिहरवा की कुटिया बापू का ठिकाना थी और यहीं से उन्होंने आंदोलन की अगुवाई की थी।
हम उस कुटिया में मौजूद हैं जिस कुटिया में मोहनदास करमचंद्र गांधी मां कस्तूरबा के साथ रहा करते थे। आज भी उस समय की तमाम चीज़ों को समेट के रखा गया है ताकि देश के लोग इसे देख सकें। यह बापू की पाठशाला की घंटी है जो इस एक कमरे में रखी गई है। तो वहीं एक कमरे में हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं माँ कस्तूरबा जिस चक्री से गेहूं की पिसाई करती थी, वह चक्री भी यहाँ पर रखा गया है। माँ कस्तूरबा इसी पर गेहूं की पिसाई करती थी। हम सामने दिखा रहे हैं 2017 में यहीं से champaran satyagraha की जो शुरुआत हुई थी वह पूरे देश में एक आंदोलन का ऐसा रूप लिया कि विदेशी साम्राज्य जो ब्रिटिश हुकूमत थी उसकी नींव हिल गई थी और देश में आज़ादी दिलाने में अहम भूमिका निभाने वाला इस चंपारण के उस पवित्र भूमि पर मौजूद हैं जिस भूमि पर मोहनदास करमचंद्र गांधी बैठकर इसी आश्रम में बैठकर आज़ादी की तमाम रणनीतियां बनाए और यहीं से तिनकठिया कानून हो या champaran satyagraha हो, यह आंदोलन ही देश को गति दिया और देश में आज़ादी के मतवालों ने ब्रिटिश हुकूमत की नींव हिला दी।
यहाँ पर mahatma gandhi 16 नवंबर 1917 को अमोलवा स्टेशन से उतरकर यहाँ श्री रामपुर गांव में आए। मेरे दादाजी उनको स्नान भोजन कराए और वहाँ से उसी दिन इस आश्रम पर आए। यहाँ पर महुआ का पेड़ था, उसी पर वहाँ लोगों ने खटिया दे दिया, उसी पर बैठ गए। तो उनके मन में एक बात आया कि यहाँ जो है शिक्षा का बहुत अभाव है, इसलिए यहाँ पर एक विद्यालय की स्थापना हम करें। तो इस बात को लेकर उन्होंने किसान लोगों से कहा कि थोड़ी जगह आप लोग दिए हैं ताकि हम आश्रम सह पाठशाला की स्थापना करें। लेकिन इस बात को सुनने के बाद किसान वर्ग के लोग जो है अपना मुंह नहीं खोल सके। तो गांधी जी समझ गए कि अंग्रेज एसी अमन यहाँ से 3 किलोमीटर दक्षिण दिशा में बेलवा कोठी है, वहीं जो है अंग्रेज एसी अमन रहता था। उसी के अत्याचार से किसान वर्ग काफी त्रस्त थे। तो गांधी जी समझ गए कि एसी अमन के भय से ये लोग जो है जगह हमको देने के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं। तो वहाँ पर इस सामने जो है मंदिर 1917 की पूर्व की है, तो उस मंदिर के पुजारी बाबा रामनारायण दास भी वहाँ पर बैठे हुए थे। तो बाबा ने कहा, गांधी जी ने कहा, बाबा आप तो भगवान के भक्त हैं, मैं जनता का सेवक हूँ, हम दोनों का मार्ग एक है, क्या थोड़ी जगह आप हमको नहीं दे सकते हैं? तो बाबा ने कहा कि हमको ईश्वर को छोड़कर किसी का भय नहीं है, आप बोलिए कितनी जगह आपको चाहिए। तो गांधी जी उठ गए, जैसे जैसे ही घूमे, ये 11 कट्ठा 5 दूर में जो है ये आश्रम स्वयं गांधी जी ने स्थापित किया और 20 नवंबर 1917 को यहाँ पास आश्रम सब पाठशाला की स्थापना किया, जिसमें पहला शिष्य जो है मुकुटधारी प्रसाद यहाँ के पूर्व मुखिया भी रहे हैं। और उसके बाद हमारे बड़े पिता उनको राजकुमार शुक्ल, संत भगत, यही लोग उनको लेकर आए।
कौन उनको लेकर आया?
चूंकि यह सिलसिला जो है अंग्रेजों के द्वारा बहुत दिनों से चल रहा था। 1 बीघा में 3 कट्ठा नील का खेती करवाना, तरह तरह का टैक्स लगा दिया था, जिसको नहीं देने पर जो है कोड़ा से पिटाई भी करता था। तो वही विश्वास सूत्रों से पता चला कि mahatma gandhi 1917 में कांग्रेस अधिवेशन लखनऊ में आ रहे हैं, हम लोग उनसे चलकर अपनी व्यथा को रखें तो शायद हम लोगों को भी राहत मिल सकता है। तो वहीं जो है राजकुमार शुक्ल, संत भगत, पीर मुनीर, ये तीनों आदमी लखनऊ अधिवेशन में गए और उनसे मिला और उन्होंने बातें सुनी और द्रवित हुए, कहे कि मैं चंपारण आऊंगा। वहीं यहाँ पर आए और यहीं से जो है प्रथम satyagraha आंदोलन का श्री गणेश किया गया। लेकिन आज तक जो है इस धरती का जितना विकास होनी चाहिए वह नहीं हो पाया है, यही दुर्भाग्य की बात है।
ये बहुत अच्छे मौके से ये इत्तेफाक हुआ कि 15 अगस्त है और अपने बच्चों के साथ हम यहाँ आए हैं। ये चंपारण तो मैं अक्सर आता रहता हूँ मैं, लेकिन ये मौका है कि बीवी बच्चों के साथ मैं यहाँ आया और मैं कल रात से इनको बता रहा हूँ क्या जगह का महत्व है। तो चंपारण की बात जहाँ तक है कि सबको पता है कि चंपारण ने ही राह दिखाई है। आज़ादी की राह जो है वो चंपारण से होकर निकली है। जब कोई गांधी को इस तरह से फ्रीडम फाइटर के लीडर की हैसियत से नहीं जानता था, तो वो चंपारण आए थे। राजकुमार शुक्ला ने अपना प्रॉब्लम बताया था और नील की खेती का जो मसला था। तो जब चंपारण का 2-3 दिन का प्रोग्राम हो गया, तब दुनिया को पता चला कि अरे गांधी है, ऐसा शख्स है जो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ इस तरह से खड़ा हो सकता है कि उनको उखाड़ भी सकता है। नेहरू लोगों को बताया कि चंपारण तो एक छोटी सी जगह थी, लेकिन ये कहा गया कि चंपारण ने पूरे देश को जगा दिया है। कहाँ है चंपारण? लोगों को ख्याल आया, नहीं वो चंपारण है जहाँ नील की खेती में जो मसले थे उसको सुलझाने एक आदमी आया है जो इस तरह से अंग्रेज़ों को के नाक में दम कर सकता है। तो इस तरह से चंपारण ने कहा जा सकता है कि राह दिखाई, लीड किया इस फ्रीडम मूवमेंट को, और आज हम लोग यहाँ खड़े हैं।
क्या नाम?
चंपारण में नील की फैक्ट्री के अवशेष आज भी देखे जा सकते हैं। उन दिनों नील की खेती जुल्म और शोषण का प्रतीक बन गई थी। तीन कठिया प्रथा से किसान त्रस्त थे। उन जुल्मों सितम से मुक्ति दिलाने mahatma gandhi चंपारण पहुंचे थे।
देश आज स्वतंत्रता की 78वीं वर्षगांठ मना रहा है और इस समय हम चंपारण के नील की फैक्ट्री में मौजूद हैं। उसके जो अवशेष हैं हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। आप मेरे सामने देख सकते हैं, यह नील की फैक्ट्री की जो चिमनी है वो अब टूट गई है और वो जुल्म की दास्तां को बता रही है। बता दें कि इसी चंपारण में अंग्रेज किसानों पर जुल्म ढाया करते थे और ऐसा जुल्म कि किसानों को मवेशियों की तरह यहाँ पर नील की पेराई करवाते थे। किसानों को 3 कट्ठा, एक बीघे में 3 कट्ठा से लेकर 5 कट्ठा तक नील की खेती करना अनिवार्य था और वो तमाम जो नील होते थे उसकी यहीं पर पेराई की जाती थी। 6 अगस्त 1917 को एक जांच कमेटी में mahatma gandhi इस नील की फैक्ट्री में आकर उन्होंने देखा था कि यहाँ के किसानों को पर अंग्रेज बेहिसाब जुल्म ढा रहे थे, उनको यातनाएं दी जा रही थी। और उसके बाद से इसी चंपारण से हम सामने अवशेषों को दिखा रहे हैं, किसानों ने अंग्रेजों के खिलाफ एक ऐसा युद्ध छेड़ा, एक ऐसा आंदोलन किया कि पूरे देश से अंग्रेजों की साम्राज्य की नींव हिल गई और पूरा देश किसानों के पक्ष में गुलबंद हो गया। और इस champaran से satyagraha आंदोलन की शुरुआत हुई और वह किसान आंदोलन पूरे देश में आग की लपटों में धधक उठा और तब जाकर देश की आजादी मिली। लेकिन हम सामने दिखा रहे हैं, एक बार हम सामने तस्वीरों को देख सकते हैं कि जो आजादी मिली है और जो आज हम लोग आजादी का उत्सव मना रहे हैं, उस आजादी के लिए चंपारण के सैकड़ों गिनतियां कम पड़ जाएंगी। जो दीवाने थे, जो मतवाले थे आजादी के, उन लोगों ने बड़ी कुर्बानियां देकर देश को आजाद कराया है। ये वही नील की फैक्ट्री है, आप देख सकते हैं।
चंपारण के मुरली भरहवा गांव को आज़ादी के मतवालों का गांव कहा जाता है। इसी गांव के क्रांतिकारियों के बुलावे पर mahatma gandhi चंपारण पहुंचे थे। यहां के ग्रामीणों की नाराजगी इस बात पर है कि आज तक यहां का विकास नहीं हुआ।
इस समय हम मुरली भैरहवा गांव में मौजूद हैं, आजादी के मतवालों के गांव में मौजूद हैं। यह वही गांव है जहां से राजकुमार शुक्ल, संत राउत से गुलाब जैसे तमाम क्रांतिकारी लखनऊ अधिवेशन में पहुंचे थे और वहां से mahatma gandhi को लेकर चंपारण की धरती पर लाए थे, जहां से नीलों के खिलाफ, ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ आंदोलन की नींव पड़ी थी और ब्रिटिश साम्राज्य की नींव हिल गई थी। हम उसी गांव में मौजूद हैं और यहाँ पर वो ग्रामीण मौजूद हैं, आजादी के मतवालों के उस गांव के ग्रामीण हैं जहां पर आज तक विकास नहीं पहुंचा है। क्या नाम है चचा?
इंद्रजीत यादव।
काका गांव में बा?
महाराज, ये गांव में कुछ के व्यवस्था नहीं है। यहाँ 2017 में नीतीश जी आई रहनी, वहाँ तेजस्वी यादव चाचा भतीजा दोनों आदमी आके पहुंचे रहे। ये गांव के कहल जे हमनी के सड़क बना दे, लेकिन सड़क बनावते बनावते ये गांव आज तक ले नरक में बा महाराज। ये मुरली भरामा गांव आजादी के समय बा, यही गांव से आजादी भइल, mahatma gandhi जी आई रहनी, यहाँ बोला के राजकुमार शुक्ल जी बोला के ले आई रहनी, ले आके यही जैसे भीतिहारवा गइलो जाके ई देश आजादी के लिए ये गांव के समर्थन से भई। लेकिन जहाँ जे नीतीश जी आके यहाँ भी कह के गइल बनी जे ये गांव के हम अपना स्थित वचन दे के जातनी जे ये गांव के हम सड़क बना दे हैं, लेकिन सड़क बनाते बनाते ये गांव में ना कोनो रास्ता भी बा।
क्या क्या समस्या है?
समस्या इन्हीं लोग को पूछिए ना, हमारे तो हमारे पूर्वज थे संत राउत हैं, देखिए रहे हैं, देख लीजिए मुख्य आदमी का प्रतिमा देखिए कैसा है और सेकेंड आदमी का प्रतिमा कैसा है, जबकि 3 बीघा जमीन इनको दिया गया इनके भरण पोषण के लिए।
संत राउत का प्रतिमा देख रहे हैं कैसा है, क्या नाम पड़ेगा, क्या समस्या है?
अजय यादव। समस्या है कि नीतीश कुमार यहाँ पर घोषणा किए थे कि हम रोड बनवाएंगे, यहाँ पर पार्क बनवाएंगे और यहाँ पर नदी में, पंडई नदी में पुल बनवाएंगे। आज तक ले अधूरा है। पुल केवल पास हुआ है, आज तक ले कागज में पास है, हमें अधूरा है, सब कुछ है।
आजादी के मतवालों का यह गांव है और कैसा यहाँ पर विकास हुआ है?
यहाँ ना सड़क बा आ ना प्रतिमा ढोल ढोल बा, नदी नजदीक बा आ ना पुल के कोनो बात बा। रास्ते नहीं थे गांव में, नरके बा। भादो में 4 महीना हमने घर में रही नहीं जा, एक टापू में रहते हैं, कोई कुछ व्यवस्था नहीं है। तो इसके विकास के लिए होना चाहिए, मुख्यमंत्री को करना चाहिए। जो बोल के गए हैं कुछ नहीं कर रहे हैं।
ये आजादी के मतवालों का गांव है। राजकुमार शुक्ल, शेख राउत, संत राउत, शेख गुलाब, तमाम क्रांतिकारियों का यह गांव है। उन लोगों ने देश को आजादी दिलाने के लिए अग्रणी भूमिका में खड़े रहे। आजादी मिलने के बाद भी उनका गांव जो है विकास से कोसों दूर है। देश से अंग्रेजों को गुलामी तो मिल गई, लेकिन इस गांव को इस व्यवस्था की गुलामी सता रही है। इस गांव में ना आने जाने के लिए सड़क है, ना पुल है, और यह बरसात में 4 महीनों के तक के लिए यह गांव टापू बना रहता है।
मुरली भरहवा गांव के क्रांतिकारियों की याद में उनकी प्रतिमा बनवाई गई ताकि आने वाली पीढ़ियों को प्रेरणा मिल सके, लेकिन आज ये प्रतिमाएं उपेक्षित पड़ी हैं।
देश आज स्वतंत्रता की 78वीं वर्षगांठ मना रहा है। आजादी के लिए एक ऐसा गांव जो अग्रणी भूमिका में रहा हो, उसका नाम मुरली भैरहवा था। हम आज उस गांव में मौजूद हैं। यह गांव आजादी के मतवालों के नाम से भी जाना जाता है। हम उस गांव में मौजूद हैं जिस गांव के नाम, जिसके क्रांतिकारियों का नाम सुनते ही चंपारण दिलो दिमाग में छा जाता है। इस समय हम राजकुमार शुक्ल, संत राउत, शेख गुलाब जैसे तमाम क्रांतिकारियों के गांव में मौजूद हैं और यह गांव आजादी के मतवालों का गांव कहा जाता है। आप हमारे सामने देख सकते हैं, यहाँ पर पंडित राजकुमार शुक्ला की एक प्रतिमा लगाई गई है। 2018 में सीएम नीतीश कुमार ने इसका अनावरण किया था। हम सामने दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे लगता है सरकार ने खाना पूर्ति करके छोड़ दिया है और सभी जगहों पर यहाँ पर प्रतिमाओं के पास झाड़ियां उगाई हैं। ठीक आप मेरे सामने देख सकते हैं, संत राउत जी का प्रतिमा लगा हुआ है। महान क्रांतिकारी इन लोगों ने देश की आजादी के लिए अग्रणी भूमिका निभाया था। आप सामने देख सकते हैं, सीएम नीतीश कुमार 2018 में आए थे और यहीं पर ये दो प्रतिमाओं का उन्होंने अनावरण किया था। लेकिन आज इस गांव में ये प्रतिमा देखने के बाद पता चलता है कि एक शायर ने कहा था, शहीदों के मजार पर लगेंगे हर वर्ष मेले, वतन पे मरने वालों का बाकी यही निशा होगा। इन आज़ादी के मतवालों के इस गांव में आने के लिए सड़क नहीं है, यहाँ पर विकास नहीं पहुंची है और जो यहाँ पर इन लोगों का प्रतिमा बनाया गया है उसका रख रखाव भी सही नहीं है। तो आप कह सकते हैं इन क्रांतिकारियों की वजह से देश को आज़ादी तो मिली, लेकिन इनके गांव आज भी गुलामी झेल रहा है।
चंपारण के जर्रे जर्रे में mahatma gandhi और उनसे जुड़ी यादें रची बसी हैं। जंगे आज़ादी की जब भी बात होगी तो mahatma gandhi जरूर याद किए जाएंगे और चंपारण से शुरू किया गया उनका सत्याग्रह भी जरूर याद किया जाएगा।
इस समय हम थीम पार्क में मौजूद हैं, जिसे देखने के लिए देश के कोने कोने से लोग आते हैं और आज़ादी से जुड़ी हुई तमाम चीज़ों को यहाँ पर देखा जाता है। और हम यहाँ पर दिखा रहे हैं गांधी जी के चश्मा के नीचे लगाया गया यह फुहारा, यह अब काम नहीं करता है। 20 करोड़ की लागत से बना हुआ यह थीम पार्क में तकनीकी गड़बड़ियां हैं, जिसे आज तक इसे दुरुस्त नहीं कराया गया है। लोगों की शिकायत है कि यहाँ पर कुछ खामियां हैं जिसे दूर किया जा सके। जिला प्रशासन या सरकार के द्वारा उस कमियों को दूर किया जाए, ताकि यहाँ पर जब देश की आज़ादी की बात हो, mahatma gandhi की बात हो, चंपारण की बात हो, तो जब लोग यहाँ पर देखने आए तो उन्हें कोई कमियाँ नहीं दिखाई दे। सहयोगी आर्यन के साथ धनंजय द्विवेदी, जी मीडिया, भितिहरवा।